इरान युद की टेंशन के बीच तुर्की के राश्टपती ने नेतनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनेन की तरफ से हेजबुल्वा द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वजह से तबाही का जो मंजर है वाब देख सकतें यहां पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकिट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से घाड़ी में खेमें बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पावफुल ग्रूप बन रहा है इस ग्रूप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुर्की नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुर्की के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अल्बानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अर्दुवान इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साध लिया है क्या खाड़ी के सभी पावर्पुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वाट एंशन कम करने का वादा भी किया है साथी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साथी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजह ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूट डालकर खुद को खलीवा साबित करने में लगा है इसराइल मेजाली मि जोटिए गूरुब आजिए टूर आखिए आर अजिएल एंधि यूमेजिए यूम इन बेल आखिए यूमेट कंपसमा न एतिक आखिएल आजएल एजयेओर आए जाएग ए राले इसे घडिए अपर्ण पर इसराइल जैसे जैसे ट्राप मे पस्ता द मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दर्जन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे छोटे छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर ये देखिए सामन की जो बिल्डिंग है उस पे रॉकेट की रहा था और उसकी वज़ज़ से दिवारें काली पड़ गई हैं हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इस बुल्ला ने ने मेजर गनीजाते लिबनान में हिजबुल्ला केखलाप जमीनी हमले में मारे गये हैं ग्राउंड बैटल में अब तक इस बुल्ला ने इसराइल के 12 सुल्जर को धेर्ट किया है अपने अफसर की मौत की बाद इस डियेज़ COMांडर मार डाले हैं जिसमें एक एहमद मुस्तग का अलहाज अली और दूसरा मुहम्मद अली हम्दान बताये गया है इस्बुल्ला के दोनों टॉप कमांडर एंटी टैंक पूर के कमांडर थे दो टॉप कमांडरों की मौत का बदला लेने के लिए इस्बुल्ला ने इसराइल कब्रिस्तानों को भी बारूट से पाड़ दिया के यहां की धार्मिक मानेता के मुताबिक उनको भी शान्ती नहीं और आप यहां पर देखिए कि यह पूरा कबरिस्तान तूटा-फूटा यहां पर देखिए यह गवाही दे रहे हैं तस्वीरें कि लोग जो हैं वो यहां पर अपने प्यज़नों को देखने आ रहे हैं दे हिस्बुल्ला फाइटर इसराइल के किर्याज शमोना से आगे बढ़कर अब्बैत हिलेल और मयान बारूच तक मार कर रहे हैं गैली ली में हिस्बुल्ला के रॉकेट के छर्रे से छलनी दिवारें हर जगा देखी जा सकती है हिस्बुल्ला के हमलों में आई तेजी की वज़ा से रदवान फोस के नए कमांडर की तैनाती है इसराइल मीडिया के मताबिक रदवान फोस के पूर कमांडर हैतम अली तबातबाई को हिस्बुल्ला के मिलिटरी उपरेशन का चीफ बनाए गया है एताम अली के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मुहम्मद हैदर को भी सैनने ओपरेशन का जिम्मा सौपा गया है वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत की बाद हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम कासिम को बनाये गया है नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी लेकिन अमेरिका के रहते ये मुम्किन नजर नहीं आ रहा है सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं ब्राउन यूनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये है अमेरिके हतियारों के आपूर्ती में लगबग 57.000 तोप खाने के गोले तोपों के लिए 36.000 राउंड गोला बारू 20.000 M4A1 राइफले 14.000 अंटी टैंक मिसाइले और 8.700 Mk 82 500 पाउंड बंब शामिल है इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे है इसराइल के आइरन डॉम और डेविट स्लिंग एर डिफेंस सिस्टम के लिए अमेरिका ने 4 बिलियन डॉलर आइरन बीम लेजर एर डिफेंस सिस्टम के लिए एक दिशमलव दो बिलियन डॉलर की मदद दी है अमेरिका ने इसराइल को 14,100 Mk 84 अंगाइड़िट 2,000 बंब 3,000 जॉइन डाइरेक्ट अटैक मुनीशन डंब टु स्मार्ट बंब ट्रांसफॉर्मर किट 3,000 हेलफायर मिसाइल 2,600 धाइसो पाउंड जीबियू 39 छोटे बंब 1,800 M141 बंकर बस्टर बंब 36,000 नाइट विजन डिवाइस 200 स्विच बलेड ड्रोन 100 से ज्यादा स्काइडियो एक्स ड्रोन और 75 जॉइन्ट लाइट टेक्टिकल वेहिकल भी दिये है इसराइल को एमेरजंसी डिलिवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में है हर तरफ से है चाहे हत्यार हो, चाहे बाहुबल हो, चाहे आटम बम हो इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सुपरपावर वो देगा लेकिन युद्ध में कभी इसराइल को जुकने नहीं देगा अमेरिका की यही गारंटी नितन्याहू को सभी दुश्मनों से भिड़ने की पावर देती है सुपरपावर का इसराइल के साथ खड़े रहना, उसकी जीत और वजूद दूनों के लिए जरूरी भी है वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर 200 मिसालों से हमले करके सभी को चौका दिया था तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है अब लगवग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करने जा रहा है और उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है हमले को तैयार इसराइल देखते रह जाओगे खामनेई एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाग कर दुनिया को चौका दिया हो लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है इसराइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भयानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तौर पर पता नहीं है इसराइल के प्रधान मंत्री नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके है इधर इसराइल के रक्षा मंत्री यौफ गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हडकम मचा कर रख दिया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है जरा देखे इसराइल के रक्षा मंत्री यौफ गैलेंट ने क्या कहा है इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ यौफ गैलेंट ने कहा कि इरान पर इसराइल का हमला घातक और सटीक होगा और इस हमले कि इरान को बनक तक नहीं होगी इरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ यॉफ गैलन का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्सान पहुंचाने के लिए हूँगे क्योंकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेलशेत्र है इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उलादो इरान के अट्मी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में इरान में आय भुकम और परमानू बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतन याहू ने 50 मिनट तक पून पर बाचचीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाइल हमलों का जवाब जबरदस तरीखे से दिया जाएगा भले ये कयास लगाय जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर तबाव बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को तबा नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को कूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम की आड में अटमी परिक्षण ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके एटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी जंडी दे चुका है। ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं। अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था। लगबग 10 किलोमेटर नीचे और एक इरानी नुकलियर एनरजी प्लांट के करीब था। इरान के समनान प्रांद के कावीर रेगिस्तान में इरान ने परमानु परिक्षन किया है। ऐसे अब दावे किये जा रहे हैं। भुकम के समय और परमानु सुविधा के करीब होने के का तरण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक एरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था बुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती हैं ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्स और विग्यानिक ये दावा कर रहे हैं कि इरान ने परमाणू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बंप का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था इरानों को काफी नुकसान मौचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाइल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं ज़रा देखे इसराइल डिफेंस कोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मताबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बातचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके लावा आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉप कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रित्थ किया था खबरे ये भी है कि IDF की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लान इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमिटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिठ जाएगा और अगर इसराइल एरान को तबहा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडीली में सूपर पावर बन जाएगा